बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to my channel study room. जी, अपनी मैं लास्ट वीडियोस में elimination method में आप लोगों को बता चुकी हूँ और आज elimination method से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर करूँगी। और आप लोगों को पता है जो बुक मैं फॉलो कर रही हूँ वो है Oxford 7th edition new syllabus mathematics book 2। फिर आज मैं इसके elimination method के क्वेश्चन आंसर कराऊंगी और इसका है question number 1, exercise two E question number 1। अच्छा, elimination method में हम ये आ, समझ चुके हैं इस बात को कि हमें कोई एक variable जो हमें साइमल्टेनियस लीनियर equations दी हुई होती हैं, इनका ये जो पेयर है हमारे पास दो equations हैं, इनमें से किसी एक variable को ख़त्म करना होता है। Elimination method हमें पता है नाम से ही कि किसी एक variable को एलिमिनेट कर देना है, उसके बाद हमने वैल्यूज़ को पुट करते रहना है। अब हम क्वेश्चंस करते हैं तो समझने समझ भी जाएंगे आप लोग। ये है equation नंबर 1 और ये है equation नंबर 2। सबसे पहली चीज़ हम ये देखते हैं कि क्या इन दोनों equations को ऐड या सब्सट्रैक्ट करते हुए क्या कोई एक variable एलिमिनेट हो रहा है या नहीं। अगर नहीं हो रहा होता तो हम कंडीशन इस तरह बनाते हैं कि वो एलिमिनेट हो जाए और सिर्फ एक variable बच जाए, फिर उस variable को हम equations में पुट करते हैं। अच्छा, इधर है equation नंबर 1 और equation नंबर 2। मेरे पास है x, x भी पॉजिटिव है equation नंबर 1 में और दूसरी equation में भी x पॉजिटिव है, और y जो है, जो है वो, आ, वो पॉजिटिव है और इसका coefficient 1 है, और इधर जो y है equation नंबर 2 में इसका coefficient भी 1 है पर ये नेगेटिव है। मुझे coefficient तो सेम चाहिए होते हैं लेकिन मुझे दोनों के जो साइंस हैं वो डिफरेंट चाहिए होते हैं ताकि ये कैंसिल होने में आसानी रहे। इधर मेरे पास x तो कैंसिल हो नहीं सकता, x को दोनों पॉजिटिव हैं, coefficient तो सेम है लेकिन दोनों पॉजिटिव हैं, लेकिन y जो है y coefficient तो सेम है लेकिन साइन डिफरेंट है, और यही मुझे कंडीशन चाहिए कैंसिल करने के लिए इजी रहता है। अब मैं करूँगी ऐड कर दूंगी तो ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और ये कैंसिल हो जाएंगे। Adding equation number 1 and equation number 2। अच्छा, अब क्या है मेरे पास, ये मैं ऐड कर रही हूँ तो ये हो जाएगा x plus y x minus y is equal to, ये 16 है और ये है 0। इसको मैंने ऐड किया तो ये कैंसिल हो गए और ये हो जाएगा two x is equal to, ये प्लस हो जाएंगे 16 और x की वैल्यू मेरे पास आ जाएगी 16 अपॉन 2 और टू एट ज़ा सिक्सटीन। x की वैल्यू मेरे पास आ रही है 8। अब इस x की वैल्यू को मैं equation नंबर 1 या equation नंबर 2 में पुट करूंगी तो मुझे y की वैल्यू मिल जाएगी।
Put in equation number one. अगर equation नंबर वन मेरे पास है क्या, मेरे पास equation नंबर वन है x plus y is equal to sixteen और x क्या है मेरे पास अब वैल्यू, ये मेरे पास x eight निकल आया है, eight plus y is equal to sixteen and y is equal to sixteen minus eight, y is equal to eight. मेरे पास y भी एट आ गया। Solution सेट क्या आ रहा है? Solution सेट पहले x की वैल्यू लिखूंगी eight and y is equal to eight. जी, अब ये है क्वेश्चन नंबर वन का बी पार्ट। इसमें भी दो equations दी हुई हैं और इधर भी, इधर ये देखिए वही कंडीशन है जो क्वेश्चन नंबर, जो पार्ट ए में थी। मेरे पास x तो दोनों पॉजिटिव हैं, y जो है, y मेरे पास एक नेगेटिव है, coefficient सेम है लेकिन एक नेगेटिव है और एक <coughs> पॉजिटिव। तो जब एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव हो तो मेरे लिए इजी रहता है कि ऐड कर दूंगी तो ये कैंसिल हो जाएंगे। ये ऐड करा तो y और y ये कैंसिल और ये x और ये x, ये टू एक्स हो जाएगा। नाइनटीन प्लस फाइव मेरे पास ट्वेंटी फोर हो जाएंगे और x की वैल्यू मेरे पास आ जाएगी twenty four upon two, x मेरे पास ट्वेल्व आ रहा है। इसी तरह इस x की वैल्यू को मैं पुट कर दूंगी किसी भी एक equation में तो मुझे y की वैल्यू मिल जाएगी। Equation नंबर वन में मैं पुट कर देती हूँ x minus y is equal to five, ये मेरे पास equation नंबर वन है। x की वैल्यू मैंने ट्वेल्व पुट कर दी और बाकी वैसे ही लिख लिया। अब ये है ट्वेल्व, अब ये फाइव इधर ले आऊंगी, इधर प्लस है ये माइनस हो जाएगा और y इधर माइनस है इसको इधर ले जाती हूँ तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। ट्वेल्व माइनस फाइव तो मेरे पास क्या आ जाएगा seven, y is equal to seven. मेरे पास x की वैल्यू भी आ गई, मेरे पास y की वैल्यू भी आ गई, तो solution सेट मैं कह सकती हूँ कि ट्वेल्व, x की जगह ट्वेल्व की value and y is equal to seven. जी, अब हम करेंगे इसका क्वेश्चन नंबर वन का सी पार्ट। इसमें भी बिल्कुल बहुत ही इजी है। इसमें equation नंबर वन और टू दी हुई है। इसमें आप गौर करिए x के साथ इलेवन, coefficient जो है इलेवन है equation नंबर वन में और टू में x के साथ नाइन है। और, और जब मैं y को देखती हूँ, y variable को देखती हूँ तो मेरे पास जो coefficients तो सेम हैं और इनके साइंस जो हैं वो डिफरेंट हैं, एक प्लस फोर वाई है और एक माइनस फोर वाई, और मुझे चाहिए भी यही क्योंकि मुझे eliminate करना है। तो x तो eliminate हो नहीं सकता, y को मैं अगर ऐड करूँगी, ऐड करूँगी यहाँ पे subtract नहीं करूँगी, subtract करेंगे तो ये दोनों ऐड हो जाएंगे, मैं इधर ऐड करूँगी प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और ये कैंसिल हो जाएगा, मुझे कैंसिल करना है। इधर Adding equation number one and equation number two. जब ये ऐड कर रही हूँ मैं तो मुझे क्या मिलेगा, eleven x plus four y is equal to twelve and nine x minus four y is equal to eight. इधर ऐड करूंगी तो ये इलेवन एंड नाइन ये ट्वेंटी एक्स हो जाएगा, ये plus four y and minus four y ये कैंसिल हो गए। अब ये क्या है, ट्वेल्व एंड एट, ये हो जाएगा twenty x is equal to twenty upon twenty और ये कैंसिल हुआ, x is equal to one. मेरे पास एक्स की वैल्यू आ गई, इसको मैं पुट कर दूंगी, put in equation number one या टू, मैं किसी में भी पुट करूंगी मुझे वैल्यू मिल जाएगी। इन equation number one, one में पुट कर रही हूँ। वन क्या है, eleven x plus four y is equal to twelve, तो मैंने इलेवन को इलेवन लिखा, एक्स की जगह एक्स की वैल्यू जो आई है वन आई है एक्स की वैल्यू, इसको मैं पुट कर दिया मैंने, plus four y is equal to twelve, eleven plus four y is equal to twelve और four y is equal to twelve, eleven इधर प्लस है इधर जाएगा माइनस हो जाएगा और ये हो जाएगा one upon four, y is equal to four, इधर इससे y से मल्टीप्लाई हो रहा है, जब मैं इधर भेजूंगी तो ये हो जाए डिवाइड हो जाएगा, तो मेरे पास y की वैल्यू आ गई वन अपॉन फोर और सॉल्यूशन सेट हो जाएगा one and one upon four. अच्छा, अब हम कर रहे हैं इसका क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट डी, इसमें भी बिल्कुल वही है, क्वेश्चन नंबर वन है और टू है। इधर हमारे पास x जो है वो उसमें coefficient भी सेम हैं दोनों के, दोनों equation का जो x है coefficient same है, साइन डिफरेंट है और हमें चाहिए भी ये ताकि एलिमिनेट करना आसान हो। इधर मैं क्या कर लेती हूँ, ऐड करती हूँ जब सेम कोफिशिएंट्स हो और डिफरेंट साइन हो किसी भी एक variable के, y तो हो नहीं सकता तो x हो रहा है, इधर मैं ऐड करूँगी, adding equation number one and two, equation number one and equation number two को मैंने ऐड किया है, तो four y plus x is equal to eleven, three y minus x is equal to three, ये मैंने ऐड किया, ये तो कैंसिल हो गया, प्लस माइनस माइनस और ये कैंसिल हो जाएगा और ये seven y is equal to fourteen हो जाएगा, y is equal to fourteen upon seven, seven इधर डिवाइड हो रहा है, इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर डिवाइड हो जाएगा, सेवन टू ज़ा fourteen, y is equal to two. अब इस y की वैल्यू को मैं पुट करूंगी equation नंबर वन या टू में पुट करूं, मगर मैं equation नंबर वन में पुट कर रही हूँ, क्यों? ताकि मुझे x की वैल्यू मिल जाए। Four y plus x is equal to eleven, two में भी पुट करूंगी तो मिल जाएगी। फोर y क्या है, two plus x is equal to eleven, eight plus x is equal to eleven, x is equal to eleven minus eight, eight इधर प्लस है इधर जाएगा माइनस हो जाएगा और ये मेरे पास आ जाएगी three, x is equal to three. Solution set मेरे पास क्या आ रहा है, थ्री एंड टू।
अच्छा, अब हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर वन का ई पार्ट। इस ई पार्ट में हमने ये देखना है, आप ये देखिए कि हमारा है क्या मकसद, क्या है, हमें एलिमिनेट करना है, किसी एक variable को एलिमिनेट करना है। हमें क्या चाहिए होते थे, दोनों equation में कोई भी ऐसा variable हो, या तो एक्स हो या वाई हो, उनके coefficient सेम हो और साइन डिफरेंट हो, तो एलिमिनेट करना आसान होता है। हमें अभी तक ऐसा होता था कि एक प्लस हो एक माइनस हो, तो मैं क्या करती थी, उसको ऐड करती थी तो ये कैंसिल हो जाते थे, प्लस माइनस माइनस हो जाते थे। लेकिन यहाँ कंडीशन ये है, यहाँ वाई, वाई को देख रही हूँ क्योंकि एक्स तो एक थ्री है और एक वन है। वाई जो है इसका coefficient तो सेम है लेकिन साइन भी सेम है। मुझे कैंसिल करने के लिए coefficient तो सेम चाहिए लेकिन साइन डिफरेंट चाहिए। जब coefficient सेम हो साइन भी सेम हो तो फिर क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं। जब coefficient सेम हो साइन सेम हो तो हम सब्ट्रैक्ट करते हैं। अब इधर मैं सब्ट्रैक्ट करूंगी equation नंबर टू को equation नंबर वन से। Three x plus y is equal to five and x plus y is equal to three. जब सब्ट्रैक्ट करते हैं तो जिस टर्म, जिस equation को हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं उसके साइन चेंज हो जाएंगे। माइनस से इस पूरी equation को मैंने मल्टीप्लाई कर देना है। ये पूरी जो equation है, equation नंबर टू जो है, इसको मैंने माइनस साइन से मल्टीप्लाई कर दिया तो इधर साइन इसके पूरे चेंज हो जाएंगे और इधर साइन क्या आ जाएंगे मेरे पास, मेरे पास ये x पॉजिटिव था ये नेगेटिव हो जाएगा, ये y पॉजिटिव था ये भी नेगेटिव हो जाएगा, ये थ्री पॉजिटिव है ये भी नेगेटिव हो जाएगा। जब अब, अब मुझे इसका साइन क्या मिल गया, माइनस साइन मिल गया। अब इस तरह ये कैंसिल होना मेरे लिए आसान हो जाएगा, ये variable ख़त्म हो जाएगा। कब, क्योंकि ये तो है प्लस वाई और ये मैंने माइनस साइन से मल्टीप्लाई कर दिया क्योंकि मैं सब्ट्रैक्ट कर रही हूँ, तो ये पूरी equation इनके साइन चेंज हो जाएंगे। ये प्लस था ये माइनस, ये प्लस ये माइनस, ये भी प्लस था ये माइनस। अगर कोई माइनस होता तो उसका चेंज होके प्लस हो जाता। अच्छा, अब ये कैंसिल करना आसान है, ये प्लस ये माइनस वाई ये प्लस वाई ये cancel, plus three x and minus x ये हो जाएगा टू एक्स, ये प्लस फाइव है और ये माइनस थ्री, तो ये मेरे पास टू आ जाएगा। X is equal to, ये टू से two cancel, x is equal to one. अब मैं पुट कर दूंगी, पुट किसी भी एक equation में पुट करूंगी x की वैल्यू को तो मुझे y की वैल्यू मिल जाएगी। मैं equation नंबर टू में पुट कर रही हूँ, put in equation number two. Equation two क्या है, ये है x plus y is equal to three, x plus y is equal to three and x क्या आया मेरे पास वन, x है मेरे पास one plus y is equal to three and y is equal to three minus one, y is equal to two. X और y दोनों मेरे पास आ गए हैं, x वन आया है और y टू आया है। solution सेट में कह सकती हूँ क्या आया है मेरे पास, वन एंड टू।
सब्सट्रैक्शन में समझ लीजिए, अगर हमारे पास coefficient सेम है, किसी भी एक variable को जिसको हम ले रहे हैं coefficient सेम है और साइन भी सेम है तो हम सब्सट्रैक्ट करते हैं। अगर साइन डिफरेंट होते तो हम ऐड करते हैं, अगर साइन भी सेम है तो हम सब्सट्रैक्ट करते हैं ताकि कैंसिल करना आसान हो जाए। अच्छा, अब मैं कर रही हूँ इसका एफ पार्ट, इसमें भी दो equations हैं। इधर मेरे पास कंडीशन अब क्या आई है, अब coefficient जो है इधर x के coefficient सेम है, मुझे सेम coefficient चाहिए थे। अभी तक के क्वेश्चन में coefficient वन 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 था, लेकिन अब ज़रा इन्होंने coefficient टू एक्स और इधर भी टू एक्स है, y डिफरेंट है, three y and seven y. इधर मेरे पास coefficient तो सेम है लेकिन साइन भी सेम है, ये भी प्लस है और ये भी प्लस है। जब coefficient सेम हो और साइन भी सेम हो तो हम क्या करते हैं, हम सब्सट्रैक्ट करते हैं। इधर मैं सब्सट्रैक्ट कर दूंगी equation number two from equation number one. अच्छा, equation नंबर वन क्या है, two x plus three y is equal to five, और equation नंबर टू क्या है, two x plus seven y is equal to nine. अब मैंने सब्सट्रैक्ट करना है तो मुझे पता है जो जिसको मैं सब्सट्रैक्ट जिस equation को कर रही हूँ, इसको कर रही हूँ, तो इसके साइन चेंज हो जाएंगे, subtraction में साइन चेंज हो जाएंगे क्योंकि ये मल्टीप्लाई हो रही है पूरी माइनस साइन से। ये minus plus minus minus plus minus और ये माइनस प्लस माइनस। अब ये टू एक्स प्लस है, ये माइनस है, तो ये दोनों कैंसिल। ये plus three y and minus seven y, तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा, माइनस फोर वाई। माइनस इसलिए लिखा है क्योंकि सेवन बड़ी टर्म है और थ्री छोटा है और सेवन बड़ा है, इसलिए मैंने माइनस फोर वाई लगाया है। ये माइनस नाइन और प्लस फाइव है तो ये माइनस फोर, ये भी बड़ा है नाइन फाइव से, इसलिए मैंने माइनस साइन लगाया। माइनस साइन से minus sign cancel, y is equal to four upon four, four से four cancel, y is equal to one. अब इस y को मैं पुट कर दूंगी किसी भी एक equation में, या तो वन या टू में। मैं वन में पुट कर रही हूँ, two x plus three y की जगह मैंने रखा one is equal to five, two x plus three is equal to five, और ये मेरे पास आ जाएगा two x is equal to five, three इधर प्लस तो इधर माइनस, और ये हो जाएगा two x is equal to one. Two से टू कैंसिल हो जाएगा और solution सेट मेरे पास आ जाएगा, x क्या है वन एंड y भी वन ही आया है मेरे पास। अच्छा, अब मैं कर रही हूँ क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट जी है, इसमें भी दो equations दी हुई हैं और इधर मेरे पास किस variable को मुझे एलिमिनेट करना है, इधर मुझे y variable को एलिमिनेट करना है क्योंकि इसके coefficients भी सेम हैं और इसके साइन जो हैं, लेकिन साइन जो है वो भी सेम है। जब coefficient भी सेम हो और साइन भी सेम हो तो हम क्या करते हैं, सब्सट्रैक्ट करते हैं। अगर coefficient सेम है लेकिन साइन डिफरेंट होते तो मैं ऐड करती, लेकिन यहाँ पर सेम साइंस हैं इसलिए मैं सब्सट्रैक्ट कर रही हूँ। क्वेश्चन equation टू को वन से सब्सट्रैक्ट कर देती हूँ, Seven x minus three y is equal to fifteen और eleven x minus three y is equal to twenty one. जब सब्सट्रैक्ट करते हैं तो जिस equation को कर रहे होते हैं उसको माइनस से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो इधर ये वाली equation है, इसको मैं सब्सट्रैक्ट कर रही हूँ, जो साइन है उसको मैं डिफरेंट कर दूंगी। इधर प्लस है, ये माइनस हो गया, ये माइनस है, ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस है, ये माइनस। इस तरह ये माइनस थ्री वाई और ये प्लस थ्री वाई बन गया, तो ये कैंसिल हो जाएंगे। और इधर क्या हो जाएगा, ये मेरे पास आ जाएगा seven x minus eleven x is equal to fifteen minus twenty one. Seven x में से इलेवन एक्स निकालूंगी, minus four x is equal to, इसमें से मैं निकालूंगी तो ये माइनस सिक्स मेरे पास आ जाएगा। माइनस साइन से minus sign cancel, x is equal to six upon four, two two ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स और x is equal to three upon two. और इसको मैं ये भी लिख सकती हूँ थ्री अपॉन टू या one whole one upon two भी लिख सकती हूँ। X is equal to one whole, whole number में भी ये आंसर लिखा जा सकता है, x is equal to one whole one upon two. लेकिन अब ये जो वैल्यू थी x is equal to three upon two, मैं इसको पुट करूंगी three x is equal to three upon two, इसको मैं पुट करूंगी किसी भी equation में। Equation नंबर वन में मैं पुट कर रही हूँ ताकि मुझे y की वैल्यू मिल जाए। Seven x minus three y is equal to fifteen, seven x की जगह मैं थ्री अपॉन टू लिख रही हूँ, minus three y is equal to fifteen. Seven three ज़ा twenty one, twenty one upon two minus three y is equal to fifteen. इधर मैं LCM ले लूँगी, टू LCM आया, टू वन ज़ा वन एंड वन ट्वेंटी वन ज़ा twenty one minus one two ज़ा two, two three six, two into three y, तो ये हो जाएगा सिक्स वाई। ये टू इधर डिवाइड हो रहा है, इधर जाएगा मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये मेरे पास twenty one minus six y is equal to fifteen into two thirty, thirty आ जाएगा। अच्छा, <clears throat> अब ये हो जाएगा minus six y is equal to thirty minus twenty one, thirty minus twenty one, और ये हो जाएगा मेरे पास थर्टी में से ट्वेंटी वन जाएंगे तो नाइन आ जाएगा, और ये minus six y, y minus y is equal to nine upon six, three three ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, और y में आ जाएगा माइनस थ्री अपॉन टू। अगर मैं इसको होल नंबर में आंसर लिखूं तो मेरे पास y हो जाएगा minus one upon two. Solution set मेरे पास क्या आ जाएगा, यही solution सेट जो है वो x is equal to one whole one upon two and y is equal to minus one whole one upon two.
अच्छा, अब मैं कर रही हूँ इसका एच पार्ट, क्वेश्चन नंबर वन का एच पार्ट है ये। इस, उसी तरह मुझे इक्वेशंस दी हुई हैं, equation number one and equation number two मुझे दी हुई है। अच्छा, अब ये करना है, इधर मेरे पास y में तो डिफरेंट कोफिशिएंट्स हैं, x में मेरे पास क्या है, x में मेरे पास कोफिशिएंट सेम है लेकिन साइन भी सेम है। मुझे साइन डिफरेंट करना है ताकि मैं इसे एलिमिनेट करूं, तो डिफरेंट साइन के लिए मुझे इसको सब्सट्रैक्ट करना होगा। Subtracting equation number two from equation one. अच्छा, three y minus two x is equal to nine and two y minus two x is equal to seven. इधर जो है, इधर जब मैं सब्सट्रैक्ट करती हूँ तो जिस इक्वेशन को सब्सट्रैक्ट कर रहे होते हैं उसके साइन चेंज हो जाएंगे, माइनस से मल्टीप्लाई हो रही है ये पूरी, ये प्लस है, ये minus, minus plus minus, minus minus plus, अब ये प्लस हो गया, plus two x, minus plus minus, जो साइन होता है उस वो चेंज हो जाएगा, अगर प्लस है तो माइनस, अगर माइनस है तो प्लस। अब ये क्या होगा, अब ये है मेरे पास माइनस टू एक्स और ये प्लस टू एक्स, अब ये नहीं देखा जाएगा, अब ये वाला साइन, क्योंकि इसको मैंने माइनस साइन से मल्टीप्लाई कर लिया है इस पूरी टर्म को, minus two x and plus two x ये कैंसिल, इधर three y minus two y, तो मेरे पास सिंपल वाई बच जाएगा, nine minus seven two, y is equal to two. अब मैं इसको पुट कर दूंगी इक्वेशन नंबर वन में, पुट इक्वेशन नंबर वन, टू में भी पुट कर सकती हूँ लेकिन मैं वन में कर रही हूँ। थ्री वाई की क्या वैल्यू है, y की वैल्यू मेरे पास आ गई है two, minus two x is equal to nine and three to ज़ा six minus two x is equal to nine, six इधर प्लस है, इधर जाएगा माइनस हो जाएगा, minus two x is equal to three is equal to minus three upon two, two इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर डिवाइड हो जाएगा। सॉल्यूशन सेट पे मेरे पास क्या आ जाएगा, माइनस थ्री अपॉन टू और y क्या है टू, ये मेरे पास सॉल्यूशन सेट आ जाएगा जी। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर वन का है एच पार्ट। अच्छा, इसमें भी इक्वेशंस दो दी हुई हैं, लेकिन इसमें आप गौर कीजिए, पहली इक्वेशन में three a minus two b is equal to five और दूसरी में बस पोजीशन चेंज कर दी है, इस इधर पहले बी कर दिया है और बाद में minus five a, two b minus five a is equal to nine. ये बिल, बिल्कुल सिंपल सा है। ये देखिए, अब मैं इसको ऐसे भी लिख सकती हूँ, पहली इक्वेशन मैंने लिखी three a minus two b is equal to five और दूसरी को मैं पहले ए लिख दूँ, minus five a plus two b is equal to nine. अगर मैं ऐसे लिख दूं कि टू बी बाद में लिख दिया, माइनस फाइव ए पहले लिख दिया, तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब ये दो इक्वेशंस हैं, इनको इधर देखें, बी को ए में तो थ्री है और फाइव है, डिफरेंट कोफिशिएंट्स हैं, लेकिन बी में सेम कोफिशिएंट्स हैं, साइन भी डिफरेंट हैं। तो मुझे यही कंडीशन चाहिए होती है। इधर जब ऐसी कंडीशन हो कि दो सेम कोफिशिएंट्स हैं बी वेरिएबल में और साइंस डिफरेंट हैं, तो इसमें क्या करते हैं, add, adding equation number 1 and equation number 2 we get. अब मैं सिंपल ऐड कर रही हूँ तो minus two b plus two b ये कैंसिल हो जाएंगे, इधर ये हो जाएगा minus two a. Minus minus sign इसलिए लगाया है क्योंकि 5 बड़ा है 3 से, is equal to nine plus five fourteen. मेरे पास ए आ जाएगा माइनस सेवन। अब इस ए को मैं किसी भी equation में पुट करूंगी तो मुझे बी की वैल्यू मिल जाएगी। मैं equation नंबर 1 में पुट कर रही हूँ। Equation नंबर 1 क्या है मेरे पास, three a minus two b is equal to five. Three a minus two b is equal to five. Three a क्या है, मैंने ए की वैल्यू जो मेरे पास आई है माइनस सेवन और minus two b is equal to five. Twenty one minus two b is equal to five, minus two b, ये ट्वेंटी वन माइनस हो रहा है, इधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, फाइव प्लस ट्वेंटी वन और minus two b is equal to ये हो जाएगा twenty six and b is equal to minus twenty six upon two. Two इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर डिवाइड हो जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा six, b is equal to minus thirteen. मेरे पास solution सेट क्या आ रहा है, ए माइनस सेवन और बी माइनस थर्टीन। अच्छा, अब क्वेश्चन नंबर 1 का जे पार्ट मैं कर रही हूँ। इसमें बिल्कुल सिंपल है, equation 1 और 2, इधर डी है मेरे पास जिसके coefficient सेम है और साइन डिफरेंट है, इधर मैं ऐड करूँगी equation नंबर 1 और 2 को। जब ऐड कर रही हूँ तो ये दोनों तो कैंसिल हो जाए, हो जाएंगे और ये जो है five c plus three c is equal to nine plus seven, ये हो जाएगा मेरे पास, अ, eight c is equal to nine plus seven sixteen and c is equal to sixteen upon eight, eight to ज़ा sixteen, c is equal to two. इस सी को मैं पुट कर दूंगी equation नंबर 1 में। Equation 1 क्या है, five c minus two d is equal to nine, five c की क्या है two value minus two d is equal to nine, five to ज़ा ten minus two d is equal to nine, ten इधर प्लस है इधर जाएगा माइनस हो जाएगा, minus two d is equal to nine minus ten, d is equal to minus one और ये है माइनस टू, ये माइनस साइन से माइनस कैंसिल, टू इधर मल्टीप्लाई हो रहा है उधर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, वन अपॉन टू, डी मेरे पास आ जाएगा वन अपॉन टू। और solution सेट मेरे पास क्या आ रहा है, सी है two, C and D, D है वन अपॉन टू।
अच्छा, अब ये है क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट के कर रही हूँ। इसमें भी देखिए इक्वेशन नंबर वन है, टू है और इधर एच के साथ एफ को तो नहीं देख रही क्योंकि थ्री है इक्वेशन वन में, थ्री एफ और टू है फाइव एफ, इसलिए मैं एच को देख रही हूँ क्योंकि कोफिशिएंट सेम है और साइन डिफरेंट है। कोफिशिएंट सेम साइन डिफरेंट तो मुझे एडिशन करना है ताकि ये एलिमिनेट हो जाए। Adding equation number one and equation number two. जब मैं ऐड कर रही हूँ, इधर ही कर लूँ तो ये कैंसिल हो गए, plus four H and minus four H, ये क्या हो जाएगा three F plus five F is equal to one plus seven, ये eight F is equal to eight and F is equal to eight upon eight, ये कैंसिल हुआ और एफ मेरे पास आ गया वन। अब इस एफ की वैल्यू को मैं इक्वेशन नंबर वन में पुट करती हूँ, वन या टू जिसमें भी पुट करूँ, मैं वन में पुट कर रही हूँ। एफ की वैल्यू है, ये है three F plus four H is equal to one, मैं इसको पुट करूँगी थ्री एफ की जगह one plus plus four H is equal to one, three plus three इधर प्लस इधर माइनस हो जाएगा। एच की वैल्यू मेरे पास आ रही है minus one upon two, solution set मेरे पास आ जाएगा। एफ क्या है वन एंड एच क्या है माइनस वन अपॉन टू। अब हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट है एल। इसमें है हमें ये इक्वेशन दी हुई है six J minus K is equal to twenty three और three K plus six J is equal to eleven. बिल्कुल सिंपल सा है, बस इसमें यह है कि आ, मुझे इधर भी सिक्स जे दिया हुआ है, इधर भी सिक्स जे, मैं ऐसे भी तो लिख सकती हूँ, के को पहले लिख लूँ और सिक्स जे को इस वाली इक्वेशन में मैं पहले माइनस के लिख रही हूँ plus six J is equal to twenty three, ऐसे लिख दूँ, कोई बात तो नहीं है। पहले माइनस के लिख दिया और बाद में सिक्स जे। अच्छा, फिर मैंने इसको ऐसे ही लिख दिया इक्वेशन नंबर टू को। अच्छा, अब क्या कर रही हूँ मैं, ऐड कर रही हूँ इन दोनों इक्वेशंस को, इन दोनों इक्वेशंस को सब्सट्रैक्ट करूँगी, ऐड नहीं कर रही क्योंकि जे को देखिए, जे के कोफिशिएंट्स तो सेम है लेकिन साइन भी सेम है, मुझे साइन सेम नहीं चाहिए, मुझे एक प्लस में चाहिए एक माइनस में चाहिए ताकि कैंसिल हो जाए और सिर्फ एक वेरिएबल बच जाए। अच्छा, तो इधर मैं इक्वेशन नंबर टू को इक्वेशन नंबर वन से मैं सब्सट्रैक्ट कर रही हूँ। तो जब सब सब्सट्रैक्ट कर रही हूँ तो ये इक्वेशन नंबर टू जो है इसके साइन चेंज हो जाएंगे क्योंकि ये माइनस से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये माइनस प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस और प्लस है तो माइनस। इधर क्या होगा, ये एक प्लस सिक्स जे और ये माइनस सिक्स जे, ये कैंसिल हो जाएंगे और मेरे पास क्या आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस, लेकिन साइन तो माइनस के ही रखूंगी, एक ये वन के और थ्री के, ये फोर के हो जाएगा, is equal to ट्वेंटी थ्री माइनस इलेवन ये हो जाएगा नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व, इधर ट्वेल्व आ जाएगा। अच्छा, ये फोर इससे मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर जाएगा तो ये डिवाइड हो जाएगा और फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। के माइनस के इधर है, इसको पॉजिटिव करती हूँ तो ये, ये प्लस है, ये माइनस हो जाएगा, minus three. K is equal to minus three. अच्छा, अब इस के की वैल्यू को मैं पुट कर दूंगी equation नंबर वन में, तो फिर मेरे पास इक्वेशन, अ, वो जे की वैल्यू आ जाएगी। सिक्स जे माइनस के क्या है, minus three is equal to twenty three. Six J minus minus plus three is equal to twenty three. Six J is equal to twenty three minus, ये प्लस थ्री है, ये इधर जाएगा माइनस थ्री हो जाएगा ट्वेंटी, और J is equal to twenty upon six, इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर जाएगा डिवाइड हो जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू वन ज़ा टू, जीरो का जीरो, और टेन अपॉन थ्री। जे मेरे पास क्या आ रहा है, टेन अपॉन थ्री, और इसको अगर मैं होल नंबर में लिखूं तो ये मेरे पास आ जाएगा three whole one upon three. Solution set मेरे पास क्या आ रहा है, solution सेट मेरे पास के जे, पहले जे की वैल्यू लिखूंगी three whole one upon three, क्योंकि जे के बाद क्या आता है, फिर ये के क्या है मेरे पास माइनस थ्री। solution सेट ये आ गया। मुझे उम्मीद है आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, और प्लीज़ इस मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Thank you.